बिहार विधान सभा के नेता प्रतिपक्ष वजय कुमार सन्हा ने बिहार के मुख्यमंत्री नितीश कुमार के समधाने आत्रा पे तंज कसा है उन्होंने मुख्यमंत्री को याद दिलाती हुए कहा कि खगड़िया जिले में राज़त के लोगों ने सुरक्षा की बावजूद आपको मंच पे नहीं चरने दिया था ज़य सन्हा ने कहा कि खगड़िया आज भी बधाली के दौर कायम है भारत सरकार के द्वारा खगड़िया में मक्का उद्योग लगाने के लिए बहुत कुछ किया गया था आपकी सरकार ने पूरा नहीं होने दिया सरकार के द्वारा मेगा फूट पार्क बनाने की स्विक्रती दी गए लेकिन आज तक ये भी अपने पर्मिशन नहीं दिया मानने मुख मंत्री जी फिर समधान यात्रा पर कुछ याद ताजा करा दें आपको खगडिया जिला का वही खगडिया जिला है जहां राज़त के लोगों ने आपको भरपूर सुरक्षा के बाद भी सवा मंज पर चरने नहीं दिया था समस्याओं को लेकर जिसके साथ गलवहियां किये मुख मंत्री तेजस्ची जादव जी आज वो भी साथ बैटे हैं वहां के समस्या का समधान आपने नहीं कर सका घटना दसक पुर्व की है परन्तु खगडिया आज भी बदहाली में जी रहा है माननी है मुख मंत्री जी भारत सरकार द्वारा यहां मक्काव द्योग के लिए कापी सहायता की गई पर आपकी सरकार ने पूरा होने नहीं दिय केंदर में मोदी जी के सरकार ने कोसी छितर में विकास हो पांच हजार लोगों को रुजगार मिले कड़ी 25 हजार लहु सिमान किसानों को फाइदा हो इसके लिए खगडिया में 127 करोड की लागत से मेगा फूट पार्ट बनाने की सुकूर्ति दी लेकिन मुख मंत्री जी आ आप क्यंद की योजनाओं को लटकाने अटकाने और भटकाने के करम में यह भूल जाते हैं कि इससे विहार का विकास बादित होता है आपने जो खगडिया का इस्तेमाल सिफ्र राजनीतिक फाइदा के लिए किया और यहां फूट डालो राजकरू की निती अपनाया आज म उखमंत्री उखमंत्री दोनों जबाब दें समस्चा का समधान करें मानने मुखमंत्री जी फिर समधान यात्रा पर कुछ याद ताजा करा दें आपको खगडिया जिला का वही खगडिया जिला है जहां राज़त के लोगों ने आपको भरपूर सुरक्षा के बाद भी सव आज वो भी साथ बैटे हैं वहां की समस्या का समधान आपने नहीं कर सका घटना दसक पुर्व की है परंतु खगडिया आज भी बदहाली में जी रहा है माननीय मुखमंत्री जी भारत सरकार दोरा यहां मक्का उद्योग के लिए कापी सहायता की गई पर आपकी सरकार ने उसी छित्र में विकास हो पांच हजार लोगों को रुजगार मिले करी 25 सज्जार लहू सिमान किसानों को फाइदा हो इसके लिए खगडिया में 127 करोड की लागत